नमस्कार दोस्तों गारगी एक्लास इस पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियान एक्सप्रेस के एडिटोरियल और आइडिया पेट से इंपोर्टन आर्टिकल्स की देखो आज हम दो वीडियो बनेंगे आपके लिए और दो उसको हम डिसक्स करने वाले है एक तो ICMR की जो वेबसाइट है ठीक है वो बिसिकली है कोई है उसको लेकर क्या आर्टिकल है देखेंगे उसमें क्या इश्यू आता है हमारी पॉलिसी क्या है साइबर सेक्यूरिटी को लेकर के दूसरा वीडियो आपको मिलेगा कि जो राइम को लेकर के कहीं ना कहीं एक वर्क कल्चर में कुछ रिलेक्शेशन होना चाहिए बट वो रिलेक्शेशन देनी की जब बात आती है न तो यह कहा जाता है कि महिलाओं को कंसेशन दिया जा रहा है जबकि वो एक तरीके से उनकी नीड है ओके तो यहां पर हम इसी को कंसेशन ना मानते हुए एक्चुल में उनकी नीड कंसीडर करते हुए और फिर काम किया जा रहा है कि हाजी महिलाओं को उनकी फिजिकल चैलेंजिस को हैंडल करने में सहयता दी जाए ठीक है तो उस पॉइंट आफ्यों से हम आर्टिकल डिसक्स करेंगे एक आर्टिकल त बात करें ना तो उसकी वेबसाइट जो है वो दो महीने पहले बताया जा रहा है कि एक तरीके से डेटा प्रीच हुआ उसको हैक कर लिया गया उस वेबसाइट को और पता पड़ा कि लगबग 80 करोड लोगों का जो डेटा है वो वहां से लीक हो गया अब आप सोचो कितना बड़ा एक ये फिगर है डेटा की अगर बात करें दिली पुलीस ने चार जनों को अरेस्ट भी किया है और ये अपने आप में साइबर सेक्यूरिटी के लिए एक गजब का लेसन है कि कैसे आप इंटरनेट बेज्ड एकॉनोमी को एक्सपेंड करने की बात करते हो आप कहत इसलब साइबर सेक्यूरिटी को अब बहुत जादा प्रायरिटी वे रखने की ज़रूरत है क्योंकि आप डिजिटलाइजीशन को बहुत जादा बढ़ावा दे रहे हो ठीक है दूसरी तरफ गवर्मेंट की तरफ से देखा जाए तो गवर्मेंट तो खुद अपनी तरफ से health care को ज़दा से ज़दा digital segment पे ले जाना चाती है । नेखो फाइदे बहुत सारे होता है कोई भी काम किया जाता है तो हमेशा positive intent के साथ किया जाता है पर उसके जब execution के बाद में जब उसके consequences हमारे पास में आते हैं तब हमें थोड़ा सा update खुद को करते रहना पड़ता ह और यही life का एक part होता है life इसी को बोलते हैं कि हम शुरू ने हमने कुछ शुरू किया कमिया हमें पता पड़ती रही और हम खुद को upgrade update करते गए तो ऐसे में healthcare को अगर digitize करना चाहते हैं तो इसके पीछे सबसे बड़ा logic क्या है कि पेशेंट को जल्दी से जल्दी treatment कैसे दिया होगा तो कोई भी surgeon के पास में आप जाकर के consult करोगे health related तो वहाँ पर के पेशेंट की ID आप डाल करके उस पेशेंट की पूरी history access कर पाऊगे तो यह चीज़े कहीं ना कहीं एक कैतना की कोई health care facilities provide करने का तरीका है बट यहाँ पर इस तरीके के अगर यह cyber security breach अगर देखने को मिलेगी तो फिर देखो खत्रा बढ़ता है ठीक है यह जो breach हुआ ठीक है असी करोड लोगों का जो data leak हुआ यह USA की agency के द्वारा आज के लगबग सबसे पहले मतलब USA की agency ने highlight किया था बुला आपकर data breach हुआ है वहाँ पर ठीक है अब यह सबसे बड़ी बात क्या है कि यह 80 करोड लोगों का data जो breach हुआ है तो यह तो volume में तो चलो ठीक है कि shocking है बट इसमें हमें यह भी देखना होगा कि कौन कौन सी कैसी कैसे information है वो leak हुई है आप देखो लोगों के आधार card ह है उनसे संबंदित phone number है passport details है health records सारे अब income issues किस किस तरीके से कर सकते है hackers आप एक बार imagine ही कर सकते हो ठीक है इससे लोगों के financial transactions के बारे में लोग पता कर सकते है financial transactions के basis पे लोगों को मतलब blackmail कर सकते है किसी भी तरीके से कि हाँ यार यह पैसावाल आदमी है इसके अपन पैस सकते हैं लोगों की जो personal communication है ठीक है उनसे related details वो निकाल सकते है medical details निकलवा करके जो insurance होते है वो आपको call अब खुद देखा गरो कि अगर घर में कोई एक patient अगर हो गया ठीक है unfortunately या फिर किसी वज़े से फिर आपके घर में कैसे line लग जाती है फोनों की कि आपके घर में ऐस करते हैं वो चीज़े कहीं नहीं problem create करती है और सबसे बड़ी बात privacy violation article 21 right to privacy जो की fundamental right का part है आपकी वो खत्रे में चली जाती है तो ये चीज़े कहीं नहीं वाकई में problematic है इस पर government को और जो हमारे institutions है उनको properly काम करना चाहिए क्योंकि data is a new fuel इस fuel का misuse भी हो सकता है ठीक है चलो आगे डिजिटल सिस्टम को इतना बढ़ावा क्यों मिल रहा है health care में देखो इसका well proven अगर evidence देखे तो covid के time पे हमने देखा कि किस तरीके से आरग्य सेतू करके application develop होई थी covid करके platform के basis बढ़ा असानी से हमने trace भी किया कि कितने लोग कहां पर कितने covid infected हैं किनको vaccine लग गया help की है साथ में आज की time पे electronic repositories जो मैंने बताया ना centralized data होता है उसमें आप अपना data store करके रखते हो patient से related तो diagnose करना और जल्दी से जल्दी बढ़िया quality का treatment देना बढ़ा आसान हो पाता है और government of India की तरफ से आयुश्मान भारत digital mission भी launch किया है जिसमें target यह है कि digital healthcare को ज़्याद ज्यादा प्रमोट करना है और यह एक federal एक federated architecture के तौर पे काम करेगा that means आप इसमें क्या करते हो कि जो data store होगा वो decentralized manner में अलग अलग जिगह पे होगा और साथ में access भी जो भी enlisted hospital या surgeons होंगे वो access भी कर पाएंगे easily तो कहने का मतलब यह है कि digital segment को healthcare में डालते हुए एक inclusion आ कही ना कहीं digital segment के ऊपर government का जूर है world bank की तरफ से एक study आती है कि अगर यह आयुशमान भारत digital mission proper manner में implement होता है तो आप मान के चलो कि इससे जो health insurance हैं इनको बहुत जल्दी data access होने का मौका मिलेगा तो कहने का मतलब यह हो गया कि हमें कही ना कहीं citizens की security पर ध्यान देना बहुत ज़्यादा जरूरी हो गया है अभी recent time में aims के servers को hack कर लिया गया था ransom attack होगा था जिसमें ransom का मतलब क्या हो गया कि आप data को बिलकुल lock कर देते हो और फिर कहते हो कि अगर इस data को access करना चाहते हो तो भाया इतना पैसा आप bitcoins में pay करो मतलब cryptocurrencies में वो पैसा मांगते हैं अब cryptocurrencies म aims का सारा काम manual mode में चला गया digital mode एकदम hold में चला गया यह बहुत बड़े disruptions है इनसे हमें बहुत कुछ सीखने की जरूरत है अब सवाल यह है कि क्या India एकलोता ऐसा country है कि जो इस तरीकी की परिस्तितियां भुगत रहा है जी बिलकुल नहीं अभी recent time में United Kingdom वहाँ पर भी national health system जो है NHS वहाँ पर इसी तरीके से बहुत बार attack देखे जा चुके हैं वहाँ पर सतर टेराबाइट का जो data है वो ransom attack के अंडर आ गया था अब आप सोचो सतर टेराबाइट ओके GB से भी उपर पहुँच गए है समझ गया आप गीगाबाइट से भी इसके लावा UK में एक कानू अब हमें यहाँ पर UK के केस को क्यों हाइलाइट किया है एडिटर साब ने कि UK में ब्रीच होती है data की देखो फुल प्रूफ आपका system बने उसमें बहुत समय लगता है और फुल प्रूफ बैसिकली हो ही नहीं सकता क्योंकि हमेशा problem creators तो रहेंगे society में वही बात है कि चोड जब तक है जब तक की police की relevance वह वाला case है तो इस तरीके से केवल police को अपने आपको update करते चले जाना है कि चोड से थोड़ा आगे सोच लो जिससे की परिस्तितिया बिगड़े उससे पहले आप handle कर लो तो UK में क्या है कि वहाँ पर UK Data Protection Act है उसमें यह है कि अगर कहीं पर भी क particular platform XYZ से breach हुआ है यहाँ पर hacking हुई है या फिर कोई problem आई है तो आप थोड़ा सा इस चीज़ को लेकर के alert रहें पैनिक ना हो ठीक है या फिर उस चीज़ को लेकर के बिलकुल alert रहें कि कहीं हो आपके financial transactions को track कर रहा है या फिर आपके account में किसी की नजर चल रही है कोई transaction regulated entities हैं उनको जब कभी भी कोई ऐसी information या कोई ऐसा hint मिले कि कहीं पर data release I mean कोई कहीं पर hacking हुई है या कहीं पर data breach हो रहा है तो उसको कहीं ना कहीं notify करेंगे वो जल्दी से जल्दी और जब notification लोगों के पास पहुँच जाएगा तो लोग एकदम से panic नहीं करेंगे पहली चीज उसके उपर फिर आप आपनी accountability भी तो fix करोगे ना जब वो चीज release हो गई तो कहीं ना कहीं जिन officials का वहाँ पर role था अगर वो लापरवाई शो कर रहे हैं तो कम से कम उनकी accountability तो आप settle कर पाऊगे तो इस तरीके से बोले USA में और UK में laws available है जो कि public oriented काम कर रहे हैं public के साथ में bilateral conversation है फिर बात की जाए India की देखो हमारा data protection act हमारे पास available है बट उसका criticism क्या होता है कि इस तरीके की sensitivities के ओपर इतना ध्यान नहीं दिया गया है कहीं ना गहीं health related information की security को इतना हलके में लिया गया है जितना हलके में UK और US में नहीं लिया गया है कहने का मतलब हमें data security के ओपर काम करना होगा और यह एक alarming bell है जो कि अभी ICMR की website है कोई है उससे related समझे तो बोले यह समय है policy makers जगें और सही काम करें ठीक है तो देखो इस वीडियो में इतना ही था एक वीडियो और दूँगा मैं अभी आपको और फिर time मिला तो और एक दो articles हैं वो हम और cover कर लेंगे ठी थैंक यू वरी मच